है वैसलो फ्रेंट्सूडेटीए में हम दिखाने वाले कंट्रोलर 2010 का जो सबीश मशिनों के स्पीड़ कम कर सकते हैं जैसे एंगल क्रेंडर हो गया लावर मशिन होगा है जो हावे का हवा को होता है और ड्रिल मशिन होगा है तो बहुत से जगे हम क्या करता है एंगल ग्रेंडर हम आप हमारा आगस जो शित्र है एक कलरिंग है तो इसमें कि पर स्पीड कम होना काफी प्रपोश्यली होता है क्योंकि यह रॉबुट बना कंपनी का है और यह काफी अच्छा प्रोड़क्ट है आपको 245 रुपए तक मिल जाता है यह हमने एमेजन से मंगाया है यह दो हजार वैट को सुपर्ट करता है देख सकते इसमें उपर की जोलाई ने उसमें लाइन इन लाइन टू सब लिखे वा रहता है इसके तर आपको वाइरिंग जोड़ना होता है तो यह हमने कंट्रोलर मंगाया है इससे स्पीड कम ज्यादा होती है यह डाइग्राम देख सकते हैं इसका इससे हमारा एंगल ग्रेंडर का मशीन ड्रिल मशीन और विट्र सैंडर इससे भी की स्पीड इसमें कम हो जाती क्योंकि यह 2000 वैट का बनाए वाह है तो आप इससे हमलाइन मंगा सकते दोस्तों और यह बहुत से चीजों में काम होता है क्योंकि हमारा कलरिंग कशेतर है तो इसमें हम विंडों होगे लोही की विंडों होते हैं इसे सेंडिंग करने के लिए जो हमारे पास ब्रश यूच करते हम एंगल ग्रेंडर को उसका और के जो काफी कम हो जाता है तो काफी असनी सब सेंडिंग इसका आईसी उसका ट्रांजेक्शन के इसर पूरा में इसमें मेंट्री मेंडिंड रख् अ किتनी कंपनी का है क्या है आदा हो हम लिए ने यह लगा यज देख सकते है आपको टेकिनीकल मैं जानकर यह थोड़ी वो पडिए समझ सकते हैं तो इसका हम RPM थे अभी मशिन से मिसका रिप्यम ज़्यादा करकी आपको दिखाने वाले है कि थो एक दम यह लोपे चल रहा है बहां देख सकते हैं का फिस लो चल रहा है हम इसका RPM और बढ़ाएंगे मशिन से, रेगुलेटर से सब से कम कर रखा है मशिन से, यह काफी श्लो चल रहा है, देख सकते हैं, और इसका RPM हमने आप भी तेज कर दिया है, देख सकते हैं, तो यह हमने आपको high RPM पे अभी यह रणिंग कर रहा है, यह अभी full RPM है, यह देख सक इसका speed, अभी से हम low भी करेंगे अभी, यह देख सकते हैं, यह अभी low हो गया है, तो यह high low पे, यह कम जादा हमने कराया, यह high पे रखा है, तो इसी तरह यह अभी low हो चुका है,